स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel sumit tech classes में। तो चलिए बात करते हैं आज एक नोटिस के बारे में जो डीजीटी की तरफ से आपको जारी किया गया है, या जो आपका इसमें बहुत सारा चीज़ छुपा हुआ है जो आप आपको हम अभी जस्ट बता रहे हैं। सबसे पहले ये बता दें कि आपका जो ऊपर में लिखा हुआ है मिनट्स ऑफ मीटिंग, जी हाँ, ऐसे कहा जाता है आपका मॉम्स मीटिंग। मॉम्स मीटिंग में जो आपका है वो आप यहाँ पे देख रहे होंगे state directors dealing with CTS programme held through video conference. जी हाँ, जितना भी स्टेट डायरेक्टर्स है वो आपका सीटीएस प्रोग्राम के तहत आपका के द्वारा आपका कॉन्फ्रेंस कर करके वीडियो कॉन्फ्रेंस करके और under the chairmanship of DGS, जी हाँ, चेयरमैनशिप जो है आपका डीजीएस, जो DGT ministry of skill development and entrepreneurship on fifteen, पंद्रह मई दो हज़ार बीस एट आपका ग्यारह बजे जो है वो आपका इसमें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुआ और मीटिंग हुआ। और इसमें आप देख सकते हैं इसमें a start of session after lifting of lockdown, जी हाँ, लॉकडाउन के बाद जो है उसको अगर खुले तो आपका सेशन को स्टार्ट किया जा सके। और क-, और इसमें कुछ पॉइंट है वो आपका देखिए, कंडक्ट ऑफ एग्जाम, एग्जाम लेना, starting of new session, new session की शुरुआत एंड एफिलिएशन रिलेटेड इशू, इसमें सारा इसमें जानकारी दिया गया है। आप इसमें देख सकते हैं। अगला पॉइंट है वो तो आप यहाँ देखिए कि state directors office representing all 37 states and union territories as director, directorate, जितना भी आपका थर्टीन, सैंतीस स्टेट और साथ में आपका जो केंद्र शासित आपका प्रदेश है उसके, और N S T I's were attendant meeting through V C, यहाँ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए सब आपका मीटिंग आपका किए। और इस मीटिंग में आपको आपका देखिए निम्न, आप देखिए ए नंबर कि when can be training activities in I T Is be resumed in their state and unit union territories. मतलब हम लोग जो है मतलब वो सब जो डिसाइड किए हैं ये कि आपका जो है कब हम लोग आई टी आई ट्रेनिंग को एक्टिविटी को हम लोग रिज्यूम करें। और, और B number how to start training activities keeping in view the preventive measures and guideline issued by, uh, by the Ministry of Home Affairs and National Disaster Management. जी हाँ, इसमें अब मान लीजिए अब आपका कॉलेज अगर ओपन होता है तो इसमें आपको बहुत सारे प्रिवेंटिव जो है वो आपका मेजर्स और साथ में गाइडलाइन भी इसमें आपका जारी किया गया है। जी हाँ, जो आपका home ministry of home affairs और नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट के तरफ से आपका इसमें गाइडलाइंस जारी किया गया है और उसका कैसे शुरुआत हो और कैसे उसको आप बरकरार रखें तो वो आपका इसमें यहाँ पे दिखाया गया है। और साथ में सी नंबर देखिए, how to make up the training hours and complete the theory and practical portion which were lost due to lockdown in the country for the 2019 से 2020 एंड ट्रेनिंग फिनिशिंग डेट। जी हाँ, इसमें एक चीज़ और कहा गया है कि आपका जो ट्रेनिंग आवर है और साथ में कंप्लीट थ्योरी का पढ़ाई और प्रैक्टिकल पोर्शन, वो सब लॉकडाउन के वजह से आपका बहुत सारा इसमें परेशानी आया है और हम लोग आप समय भी खो चुके हैं। तो सबको कैसे फिनिश किया जाए 2019 से 20 का सेशन को। और D number about exam scheduled for the trainees in ITI. जी हाँ, और जो ITI ट्रेनी है उसके लिए एग्जाम शेड्यूल्स के बारे में, फिर इसमें propose date of of for starting of session 2020-21 और 2020-21 में जो सेशन शुरू होने वाला है उसका प्रपोज डेट, मतलब उसका कब से डेट को शुरुआत किया जा सके। आप देखिए इसमें बहुत सारा जो आपका स्टेट का डायरेक्टर हैं वो आपका बहुत सारा अलग-अलग राय रखे हैं। जी आप यहाँ देखिए कमेंट्स ऑफ पॉइंट वन में कि आप यहाँ देख सकते हैं कि state director of Goa has suggested, आपका जो गोवा का जो स्टेट डायरेक्टर है वो सजेस्ट किए हैं कि their state can resume training in in the fourth week of May. उनका कहना है कि मई के चौथे आपका सप्ताह में आपका ट्रेनिंग को खोल देना चाहिए, रिज्यूम कर, कर देना चाहिए। कमेंट ऑन पॉइंट टू देखिए, ऑल स्टेट यूनियन टेरिटरीज और N S T I commented जो है वो सब क्या कमेंट किए हैं कि that they will follow S O P या guidelines issued by government of India. और जो भी आपका स्टेट का यूनियन, यूनियन टेरिटरी जो भी है वो सब, सब इस, वो सब जो कमेंट किए हैं वो ये आपका गाइडलाइन कमेंट किए हैं वो, और किसके द्वारा किए वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा किए हैं। तीसरा कमेंट थ्री आप देखिए, many states commented then that they are conducting online classes to complete the theory portion of the syllabus. बहुत सारे स्टेट के डायरेक्टर जो है वो आपका बोल रहे हैं कि हम जो ऑनलाइन क्लासेज है उसको मतलब कंडक्टिंग कीजिए और उसको कंप्लीट करवाइए पूरा सिलेबस। जी हाँ, और दूसरा इसमें और बात कहा गया कि however practical training and engineering training is to be. उनका ये भी कहना है कि प्रैक्टिकल ट्रेनिंग और इंजीनियरिंग ट्रेनिंग ऑनलाइन कैसे होगा, इस बारे में भी वो आपका कमेंट किए हैं। Comment on point four, comment four देखिए उनका, Goa ready to start examination in the fourth week of of July. Goa का आपको कहा जा रहा है गोवा की तरफ से कि जुलाई के चौथे सप्ताह से ही आपका एग्जामिनेशन स्टार्ट कर देना चाहिए। Other state suggested to have exam in second week of August. और अदर स्टेट जितना भी है वो आपका सब सजेस्ट किए हैं सेकेंड वीक, अगस्त का सेकेंड वीक को कहे हैं उन लोग कि एग्जाम को रेडी कर देना चाहिए। कमेंट फाइव देखिए वो आपका है कि 14 states commented to start session 2020 से 21 फ्रॉम फर्स्ट सितंबर। जी हाँ, उनका ये भी कहना है कि और सब स्टेट का कि 2020-21 जो आपका आने वाला जो सेशन है तो उसका सेशन आपका 1 सितंबर से आपका स्टार्ट कर देना चाहिए। और गोवा स्टेट, इसमें गोवा स्टेट का क्या रहा है तो Goa state commented for second year student only from this date and for new admission to. इसमें एक चीज़ और कहा गया है, गोवा स्टेट की तरफ से कम कमेंट किया गया है कि जो सेकेंड ईयर स्टूडेंट है वो ओनली आपका from this date and for new admission to. और ये उनका कहना है कि।
हैं। और, और ये देखिए आपका यहाँ पे कमेंट्स थ्री में यहाँ पे कह रहा है state suggested for thirty percent reduction in seats in units. एक चीज़ और बोल रहे हैं कि जो भी आपका स्टेट है वो आपका सजेस्ट कर, कर रहा है कि तीस प्रतिशत जो है यूनिट्स जो है रिडक्शन कर देना चाहिए सीट का। जी हाँ, उसमें एक चीज़ और कहा गया कि अरुणाचल प्रदेश की तरफ से कहा गया है, अ-, Arunachal Pradesh had suggested for इतना percent reduction in seat in a unit. और अरुणाचल प्रदेश का जो है वो एक यूनिट का इतना परसेंट रिडक्शन उस कर दिया गया है वहाँ, मतलब ऐसा सोच रहे हैं करने के लिए। तो आ, एक चीज़ और देखिए इसमें, इसमें देखिए और इस चीज़ को ध्यान से सुनिए, बहुत ही अच्छा है आप लोगों के लिए। और अगर थ्योरी पढ़ना चाहते हो मेरे चैनल पे आइए और आराम से आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यहाँ और साथ में डब्ल्यू सी और आपका एम्प्लॉयमेंट का जितना सारा भी अगर न्यूज़ आता है या फिर I T I संबंधित, वो सारा चीज़ इसमें आपको हम बताएंगे। और मेरे चैनल से जुड़े रहिए, आप सब्सक्राइब कर, कर लीजिए। तो अगला देखिए साथ में states propose to start of session in first week of June. यहाँ बहुत सारा स्टेट जो है प्रपोज किए हैं कि हमारा जो फर्स्ट से जून के फर्स्ट सेशन से आपका स्टार्ट कर, कर देना चाहिए। कोई बोल रहे हैं कि सेकेंड वीक आप यहाँ देख सकते हैं वहाँ से स्टार्ट करना चाहिए। कोई स्टेट बोल रहे हैं, दो स्टेट बोल रहे हैं कि third week of June, two state suggested for first week of June. सब यहाँ पे देख रहे हैं अलग-अलग स्टेट का अलग-अलग राय है। यहाँ देखिए एंड ऑफ सेशन, गोवा बोल रहा है कि नहीं सेकेंड वीक को जुलाई को एंड कर दीजिए। तीन स्टेट बोल रहा है कि जी नहीं इकतीस जुलाई को आप एंड कीजिए। चार जो स्टेट है वो आपका बोल रहे हैं जी नहीं आप सेकेंड वीक ऑफ अगस्त को एंड कीजिए। नौ स्टेट बोल रहे हैं कि जी नहीं इकतीस अगस्त को। State of H P have Andhra Pradesh जो है वो आपका सजेस्ट कर रहा है दो वीक, जी sorry second week of सितंबर को। तो यहाँ पे देख रहे हैं जो एंड सेशन है वो अलग-अलग स्टेट आपका अलग-अलग राय रख रहा है, ठीक ना। तो यहाँ चंडीगढ़ बहुत सारा ऐसा है जो अलग-अलग राय रख रहा है। ये सब देखिए मेन देखिए अदर इशूज़ में, अदर इशूज़ जो आपका बोल रहा है वो आपका देखिए पहला है वो आपका कि Arunachal Pradesh has raised, raised the issue of inspection of I T Is for grant of affiliation for the session 2020 and suggested that local team may be allowed to carry out inspection as it will be very difficult for digital, DGT officer to travel from Guwahati. इसमें आपका एफिलिएशन के बारे में कहा गया है कि जो इंस्पेक्शन हो-, होता है ना I T Is वगैरह में, तो वहाँ पर आपका एफिलिएशन कैसे हो। और अरुणाचल प्रदेश बोल रहा है कि ये एक इशू है बहुत बड़ा और हमारे जो डीजीटी ऑफिसर है वो गो-, आपका गुवाहाटी जाने में उनको बहुत ही दिक्कत हो रहा है, महसूस हो रहा है।
जबकि DG madam welcomed the suggestion and advised additional director Arunachal Pradesh to send proposal. इसमें डीजी मैडम जो है वो आपका वेलकम किए इस सजेशन को और आगे एडवाइस जो है वो आपका एडिशनल डायरेक्टर कर रहे हैं। सेकेंड आपका देखिए डॉक्टर बासु डायरेक्टर जो हैं वो West Bengal proposed that has trains buses are not plying and playing and students may find difficulty in reaching I T Is. अब बात ये हो रहा है कि आपका बंगाल जो क्षेत्र है उधर आपका बस ट्रेन तो चल नहीं रहा है, ऐसे तो हर जगह नहीं चल रहा है। तो डॉक्टर बसु का ये जो कहना है उनका, वो उनका कहना है कि आईटीआई बहुत सारे पहुंच नहीं पा रहे हैं लॉकडाउन के व-, के वजह से। तो उनका पर्पज़ ये है कि that the students may be allowed to attend class in nearby I T Is. उनका कहना है कि अगर कोई अगल बगल आई टी आईज़ है तो वहाँ जा कर के आप वहाँ से अटेंड कर सकते हैं, उनका अपना राय है। अब देखिए डीजीटी रिक्वेस्टेड, यहाँ देखिए ये आपका मेन पोर्शन है, इस चीज़ को आप ध्यान से थोड़ा देखिएगा। यहाँ देखिए DGT requested to all the state, DGT request किए हैं ऑल स्टेट डायरेक्टर और ऑफिसर से कि to complete inspection in compliance with the letters issued and also keeping in mind the various guidelines issued by the MHA and NDM latest by 30 June 2020 and send the reports to, reports to DGT immediately after the infex-, inspection of ITIs instead of waiting for the entire lot in order to process the, uh, proposals at DGT timely. देखिए बहुत सारा डीजीटी से रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि जी नहीं, आप अपना इंस्पेक्शन है उसको आप, अम, चालू करवाइए, गाइडलाइंस दीजिए और रिपोर्ट्स भेजिए, और इसमें जो भी है आपका इंस्पेक्शन आफ्टर 30 जून 2020 will be considered for session 2021। तो इसमें आपका बहुत सारा आपका 30 जून तक कहा गया है, तो ये सब हम लोग को ज़्यादा इसमें जानकारी नहीं लेना है। ऐसे हम लोग का जानकारी तो मेन मेन जगह देखिए आपका यहाँ पर है कि आपका किस तरह क्या होगा। तो च-, तो यहाँ पे देखिए एक बहुत बड़ा आपका चीज़ क-, कहा गया है और सभी स्टूडेंट इसको ध्यान से देखिएगा और जितना वीडियो को शेयर कीजिए कि जिनको नहीं पता हो, ब-, ये न्यूज़ अभी बहुत, बहुत को इनको नहीं पता है, तो आप यहाँ पे आप शेयर कीजिए। पाँचवा देखिए वो आपका इफ़ लॉकडाउन इज़ लिफ्टेड, अगर लॉकडाउन खुलता है 31 मई को, ऑन इकतीस मई 2020, then training will resume in I T Is from ए आठ छः दो हज़ार बीस। उनका कहना है कि अगर लॉकडाउन खुलता है तो आप 31 मई को, तो आप सारा आई टी आई आठ छः दो हज़ार बीस को ओपन कर दीजिए after complete sanitization as per the M H A guidelines. और एम एच, और ऐसा नहीं खुलना है, वो एम एच ए गाइडलाइन के अनुसार आपको अपना आई टी आई को सैनिटाइजेशन करना बहुत ज़रूरी है, उसको कंप्लीट करना होगा।
And SOP S O P issued by M H and N D M copy in. तो एक सबसे बड़ा चीज़ है कि यहाँ लिखा हुआ है ट्रेनिंग सेशन 2019 से 20 will end on 25 July 2020 as most of the states completed syllabus through online models. उनका कहना है, और भी इशू बहुत सारा है उसमें आपको बताया जा रहा है, नोटिस दिया गया है कि 25 जुलाई तक जो 2019-20 का सेशन है, मतलब जो सेकेंड ईयर में है, उनका आप ऑनलाइन मोड के थ्रू आप सिलेबस को कंप्लीट कर दीजिए। बहुत, बहुत सारे स्टेट्स जो हैं। छठा देखिए वो आपका क्या है कि A I T T examination, all India trade test जो, जो एग्जामिनेशन है विल स्टार्ट फ्रॉम, वो स्टार्ट किया जाएगा आपका 28 अगस्त से, सॉरी 28 जुलाई से आपका 14 अगस्त तक। जी हाँ, यहाँ तक स्टार्ट और इसका एंडिंग डेट आपका बताया जा रहा है। एक चीज़ और है आपका FIRST YEAR के लिए जो आपको हम थंबनेल में दिए हैं कि, अ, जो प्रमोट किया जाएगा कि नहीं, वो देखिए आप यहाँ ध्यान से देखिएगा। तो सातवां देखिए, further to mention here that few states propose to exempt FIRST YEAR student of 2 years courses after deliberation it was decided. देखिए बहुत सारा जो है आपका, अ, मेंशन किया गया है कि फ्यू स्टेट, कुछ स्टेट्स का कहना है कि जो आपका FIRST YEAR का स्टूडेंट है जिसका 2 साल का कोर्सेज होता है, वो डिसाइडेड मतलब किए हैं या मतलब डेलिब्रेशन अपना एक दे रहे हैं कि A I T T of FIRST YEAR for trainees admitted in 2 years trade in session 2019 approx 10 lakh trainees, तकरीबन 10 लाख ट्रेनी जो है वो आपका FIRST YEAR में। जी हाँ दोस्तों, may be exempted. These trainees may be promoted to the second year based on the internal assessment. The internal assessment may be carried out by it ITI itself. देखिए इसमें कहा जा रहा है कि आपका जो भी, अ, एक ये देखिए, अ, इंटरनल असेसमेंट बनता है जो प्रत्येक आईटीआई अपने बच्चों से आपका बनवाएँगे, और वो इंटरनल असेसमेंट को आपको क्या करना होगा कि आपको उसी के तहत आपको, आपको FIRST YEAR से सेकेंड ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा। जी हाँ, अब आप कहेंगे कि सर यह, अ, कैसे होगा, तो जी हाँ, इंटरनल आप यहाँ देख रहे हैं कि ITI itself after A I T T during normal course of training, ये बहुत नॉर्मल कोर्स है और ये आपका कोर्स जो है द question bank, इसका question bank मिलता है। यहाँ देखिए आपका दिख रहा है the question bank available on Bharat skills may be used for assessment. अगर आपको असेसमेंट बनाना चाहते हैं तो आपका भारत स्किल्स पे जा करके असेसमेंट question bank का बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी थोड़ा ठहर जाइए, जब तक आपके आईटीआई की तरफ से कोई आपका, अ, न्यूज़ नहीं आता हो, अगर आपको कोई कंफर्मेशन ना मिलती हो तब तक ये चीज़ अभी नहीं करें। अभी बस मैं ये बताना चाह रहा हूँ। और ये जो आपका मीटिंग था वो आपका जॉइंट director TC DGT की तरफ से था, आप सिग्नेचर भी यहाँ पे देख सकते हैं। और तो दोस्तों जितना हो मेरे चैनल को आइए आप, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। इतना के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।